नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माँ दुर्गा। हे माँ दुर्गा, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि मेरे सभी दर्शकों के जीवन में कभी भी कोई कष्ट मत आने देना तथा उनकी तिजोरी में हमेशा पैसों की गड्डियाँ भरे रखना। वैसे आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक मुट्ठी नमक का मैं उपाय बताऊंगा। यह एक मुट्ठी नमक जो आपके जीवन के सारे के सारे समस्याओं को, सारे के सारे दुख दर्द को, गरीबी को चुटकियों में ख़त्म कर सकता है। वैसे नमक तो आप इस्तेमाल करते ही करते होंगे। वैसे नमक का जो रोज सुबह शाम कोई भी भोजन बनाते बिना नमक का कोई भोजन नहीं होता। लेकिन अगर नमक का उपयोग यदि अपने जीवन में तंत्र शास्त्र के हिसाब से यदि कर लेते हैं तो आपके जीवन में कोई ग्रह दोष लगा हो, शनि दोष लगा हो, मंगल दोष हो, राहु केतु हो, पितृ दोष हो, ऐसे अनेक प्रकार के कुछ ऐसे ग्रह दोष लगे रहते हैं तो एक महीने के अंदर ही सारे के सारे ग्रह दोष यूं ही समाप्त हो जाएंगे। चाहे राहु का हो, चाहे पितृ का हो, चाहे शनि दोष हो। हाँ, उसके प्रकोप को कम नहीं किया जा सकता, लेकिन ना के बराबर का इसका प्रभाव आपके जीवन पर रहेगा यदि नमक को सही तरीके से आप जो इस्तेमाल करते हैं तब। यदि नमक का इस्तेमाल यदि सही तरीके से अपने जीवन में धन दान सुख समृद्धि के लिए करते हैं तो बहुत ही चमत्कारी उपाय होता है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप नमक का कोई भी उपाय करते हैं तो इसको छुपके से करना है, कोई देखे नहीं। कई वर्षों से इन नमक का ऐसे ऋषि महात्मा लोग उपाय जानते हैं, जिन उपायों को करते हैं आपके ग्रह दोष को शांत किया जा सकता है, चाहे शनि का हो, चाहे राहु हो, चाहे कोई भी ग्रह हो। यहां तक कि सबसे खतरनाक जो काल सर्प दोष होता है वो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाती है। लेकिन नमक का यह जो उपाय बहुत कम ही लोग जानते हैं, हम भी करते हैं, लेकिन शायद आप करते हैं या नहीं करते, इसका उपाय करने से आपकी काया पलट जाएगी। ऋषि महात्मा संत लोग इसका उपाय जानते हैं, लेकिन इसका उपाय लोग बताते नहीं। यह ज्ञान जो सीमित है, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको अनेक प्रकार की जानकारियां शेयर करता रहता हूं, ताकि जिससे आपके जीवन में जो सकारात्मक बदलाव हो सके और आप भी अपने जीवन में तरक्की को प्राप्त कर सकें। मैं जो है माता रानी से हमेशा प्रार्थना करता हूँ कि हमारे जो भी दर्शक हैं उनके जीवन में दोनों हाथों से यूं ही आप जो धन बरसाइएगा। लेकिन जो भक्त अगर आपके ऊपर विश्वास करते हैं, भक्ति भाव करते हैं, उनकी पूजा आराधना करते हैं, अवश्य ही माता रानी दोनों हाथों से उनके जीवन में धन धान बरसाएंगे। अगर नमक का इस तरीके से जो नवरात्रि के समय में अगर इन उपायों को कर लेते हैं तो कंगाल भी धनवान बन जाता है, दिन दूना रात चौगुना वृद्धि होता है। वैसे नमक में ऐसा क्या चीज़ें छुपा होता है कि रंग से राजा बना देता है, धन धान से सब कुछ भर जाता है। एक्चुअली नमक में ऐसी जो दैवी शक्तियाँ पाई जाती है जो पैसों को खींचता है, आपके घर के नकारात्मक शक्तियों को अवशोषित कर लेता है। नमक में बहुत आश्चर्यजनक की बात है, आखिर इसमें क्या रहता है? तो इसमें दैवी शक्तियों का निवास रहता है, कुछ में संशय की बात नहीं है। आपके घर के तमाम नकारात्मक शक्तियों को यह अवशोषित कर लेता है। इस वजह से यदि आप नमक का उपाय नहीं जानते थे तो नमक का उपाय जान लीजिए और आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे तो अवश्य ही जान जाएंगे। यह उपाय कोई मामूली उपाय नहीं है, इसे हल्के में मत लीजिएगा। यदि आपको माता रानी पर भरोसा है, माता दुर्गा पर भरोसा है, तो अवश्य यह नमक का उपाय जो आपके जीवन में अनेक प्रकार के तरक्की दिला सकता है। लेकिन हम लोग जो ज्ञान के अभाव में बहुत सारे ऐसे जो उपाय होते हैं तंत्र शास्त्र के अनुसार, जो बहुत ही सिंपल होते हैं, सरल होते हैं, लेकिन नहीं जान पाते और जिसके वजह से हमारे घर में न चाहते हुए भी अनेक प्रकार के नकारात्मक शक्तियाँ मेरे घर में प्रवेश कर जाती हैं और बीमारियाँ ही बीमारी, अनेक प्रकार के समस्याओं का न्योता हम लोग खुद देते रहते हैं। जैसे कुछ लोगों को विश्वास होगा, कुछ लोगों को नहीं विश्वास होगा, लेकिन मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि विश्वास पर ही दुनिया चलती है। बाप को बेटा पर विश्वास है, बेटा को बाप पर विश्वास है, ये सब दुनिया एक विश्वास पर ही चलती है और विश्वास के भरोसे ही दुनिया टिकी हुई है। इस वजह से यदि आपको माता रानी पर भरोसा होगा, माता दुर्गा पर भरोसा होगा और तंत्र शास्त्र पर भरोसा होगा, तो अवश्य ही जो भोजन में प्रयोग किए जाने वाला नमक है ना, आपके जीवन के सारे के सारे तंगी को खत्म कर सकता है। नमक इतना उपयोगी होता है कि यदि मनुष्य के शरीर में नमक की कमी हो जाती है, जीवन में अनेक प्रकार की बीमारियां ही बीमारियां आ जाती है। नमक के बिना खाना जो है सूना सूना लगता है, लेकिन वही नमक का उपयोग यदि तंत्र शास्त्र के अनुसार, जैसा कि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर वैसा ठीक जो सही समय पर सही मुहूर्त पर कर लेते हैं, आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार होगा, सकारात्मक बदलाव जो है दिखाई देते हैं। वैसे नमक जो है रसोई की शान कही जाती है, क्योंकि नमक में नमक जो है रसोई के सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होता है। नमक के बिना रसोई सूना लगता है। कितने रोज जो है आप इस नमक का उपाय करते हैं, कोई ऐसा दिन नहीं होगा कि जिस दिन जो आप नमक का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। आप जो कुछ भी खाना खाते हैं, कोई भी चीज़ लेते हैं, नमक का इस्तेमाल बहुत ही ज़रूरी होता है। यहाँ तक कि कुछ लोग अगर इस नवरात्रि में नौ दिनों का व्रत करते हैं तो नौ दिनों का व्रत करने के लिए भी उसमें कहा जाता है कि सेंधा नमक का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है, क्योंकि सेंधा नमक का अगर इस्तेमाल कर देंगे तो आपकी नमक जो आपके शरीर में जो जा करके जो पूर्ति करने वाली चीज़ें रहती है, वो सारे के सारे चीज़ों को पूर्ति करता है। इस वजह से इस नवरात्रि में नमक का सेवन करने के साथ साथ निश्चित ही आप इस नमक का जो चमत्कारी उपाय है इस्तेमाल जरूर ही कर लीजिएगा, ताकि आपके भी जीवन से गरीबी हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाए। मैं तो हमेशा करता हूँ और मेरे जीवन में अनेक प्रकार के सकारात्मक बदलाव दिखाई दिए हैं। रातों रात आपकी किस्मत बदल सकती है, लेकिन जो भी भक्त सच्चे दिल से माता रानी का नाम लेकर के दिल से इस नमक का इस्तेमाल कर लेता है तो उसके कार्य जो है जरूर ही सफल होते हैं।
नमक जो है रातों रात धनी उपाय बता देते हैं। नमक के ऐसे उपाय उनके जीवन में भयंकर ग्रह दोष रहते हैं तो वह ग्रह दोष शीघ्र ही खत्म हो जाते हैं और हंड्रेड परसेंट जो है उसको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। उनके जीवन में कभी भी किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं आ सकती। उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव आता है और जीवन में उन्नति ही उन्नति होती है। तो चलिए हम लोग नमक का एक एक उपयोग जो है करके जान लेते हैं। आखिर नमक का कैसे उपाय कैसे करना, बहुत ही सिंपल है, सरल है, हर चीज़ें आपके घर पर अवेलेबल है, लेकिन हम लोग ज्ञान के अभाव में उनका प्रयोग करना नहीं जानते हैं, जिसके वजह से हम लोगों के घर में जानबूझ करके वह समस्याओं को न्योता देते रहते हैं और परेशानियों से झेलते रहते हैं। तो चलिए उन उपायों को एक एक करके जान लेते हैं। हो सके तो आप नोट भी कर लीजिए। सोमवार के दिन इस उपाय को करना है और सोमवार के दिन अगर इस उपाय को करते हैं तो तुरंत ही फल मिलता है। ठीक है, अगर नवरात्र में तो चाहें तो किसी भी दिन कर सकते हैं। हर इच्छाओं की आपकी पूर्ति हो जाएगी। जो भी आपकी मनोकामना है, जो सोचते हैं पूरा करने के लिए, हर इच्छाएं आपको पूरी होगी। करना क्या है, सिंपल सी बात है, आपको सौ ग्राम उड़द का दाल लेना है, पचास ग्राम चावल लेना है, पचास ग्राम लाल मिर्च लेना है, सौ ग्राम जो है सरसों का तेल लेना है और पानी भी लेना है। इन सब चीज़ों को ले करके जो है एक थैले में लेकर के जाएं और किसी गरीब को, किसी भिक्षुक को दान दे दें। बस दान देने से आप इसका देखेंगे चमत्कार। माता लक्ष्मी हमेशा जो है आपके ऊपर जो है अपनी कृपा बरसा देंगे। यदि आपके ग्रह दोष लगे हुए हैं, बृहस्पति है, शुक्र हो, मंगल दोष लगा, कोई भी हो, सारे के सारे ग्रह दोष अच्छे हो जाएंगे। बहुत ही लाभ मिलता है। इतना अच्छा जो लाभ मिलता है कि आप इतना कल्पना ही नहीं कर सकते। सारे के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। इस उपाय को जब करिएगा तो किसी को बताना नहीं है, लेकिन लाभ इसका अवश्य बहुत ज़बरदस्त होता है। ये जो सामग्रियां है ना, ये किसी जड़ी बूटी से कम नहीं, और ये सारे के सारे सामग्री शायद आपके घर में होंगे ही होंगे, नहीं तो बड़े ही आसानी से किसी भी दुकान पर मिल जाते हैं। इसको आप हल्का मत समझिएगा। यह उपाय आप करते हैं तो आपका हर काम जो है सफल ही सफल होता है। दूसरा नंबर का जो उपाय है, नमक जो है चंद्र और शुक्र ग्रह का दोनों का प्रतिनिधित्व होता है। इस वजह से नमक को हमेशा जो है कांच के बर्तन में ही रखना चाहिए। यदि नमक को आप जो किचन में स्टील में या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो चंद्र और शुक्र का मिलन हो जाता है, जो बहुत ही जो है हानिकारक होता है। अगर ऐसा काम करते हैं तो आपके जीवन में जो कंगाली ही कंगाली आ गई। नमक को कभी भी प्लास्टिक में भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक में हड्डियों का मिक्सअप होता है। इस वजह से प्लास्टिक में रख करके दैवी शक्तियों को जो अपमान न करें। ठीक है, नमक को सदा जो कांच में ही रखना चाहिए, न कि प्लास्टिक के, न तो कांच स्टील के, न तो लोहे में, इस प्रकार के बर्तनों में नहीं रखना चाहिए, वरना आपके जीवन में गरीबी ही गरीबी आएगी और चंद्र और शनि जो है नाराज हो जाते हैं। नमक का इसका वो जो यह उपाय आप हल्का मत समझिएगा, यूं ही आपके जीवन में गरीबी का नाता देता है। ठीक है, यदि आप थोड़ा सा नमक यदि आप सेवन करते हैं तो बड़ी अच्छी बात है। कभी-कभी नमक ज़्यादा हो जाते हैं, नमक कम हो जाते हैं, तो हर चीज़ों को बड़े ही सिंपल से सेवन करने का नियम होता है। लेकिन जब आप कोई भी भोजन करते हैं तो नमक थोड़ा सा कम हो जाता है, तो जब नमक कम, कम हो जाता है तो एक्स्ट्रा नमक जो बाद में लेते हैं, और एक्स्ट्रा नमक लेने के बाद आप पूरा नमक नहीं प्रयोग करते, बल्कि कुछ नमक थाली में बच जाता है या यूं ही ऐसे फेंक देते हैं। और जब नमक ऐसे यूं ही फेंकते हैं तो नमक का अनादर करते हैं, इससे जो है आपका चंद्र और शनि ग्रह जो क्या होते हैं, नाराज हो जाते हैं। ठीक है, इस वजह से नमक को कभी भी फेंकना नहीं चाहिए, गिराना नहीं चाहिए, बहुत बड़ा अशुभ माना जाता है। यदि नमक आपसे हाथ से छूट जाता है और गिर जाता है, या नमक का जो है डब्बा है, बॉक्स है, जो कुछ छूट करके फूट जाता है या बिखर जाता है, तो यह जो साक्षात दुर्भाग्य को न्योता देता है। मतलब आपके जीवन में अलक्ष्मी का कुलक्ष्मी जो है आ रही है, माता लक्ष्मी कुपित हो गई, कुछ ना कुछ आपके साथ में दुर्घटना होने वाली है। इस वजह से नमक को साथ कभी भी दुर्व्यवहार नहीं करें, नमक को कभी भी फेंकना नहीं चाहिए। हाँ, नमक जो है हमारे घर में जो माता लक्ष्मी के समान माना जाता है, और नमक जो रसोई की शान कही जाती है। तो भूल करके भी नमक कभी किसी से उधार नहीं लेना चाहिए, क्योंकि नमक के माध्यम से उसकी दरिद्रता आपके जीवन में प्रवेश कर जाएगी। ना तो नमक किसी से उधार लेना चाहिए, ना तो देना चाहिए। वैसे शाम के समय में भूल करके भी ऐसी गलतियां नहीं करें। अगर कोई नमक मांगने आता है तो शाम के समय में नमक नहीं देना चाहिए। अगर नमक आप देते भी हैं तो आपकी लक्ष्मी, आपका जो भाग्य हो सके चला जाता है। इस वजह से ऐसी गलतियां नहीं करना चाहिए। शाम के समय में ना तो नमक का किसी भी प्रकार के लेन देन नहीं करना चाहिए, ना वरना आपका भाग्य चला जा सकता है और उसका दुर्भाग्य जो आपके घर पर आ सकता है। ठीक है, इस प्रकार की गलती नहीं करें। ठीक है, अब रही बात आपको जो नमक के पानी में, जैसे जब आप घर की साफ सफाई करते हैं तो साफ सफाई करते वक्त जिस पानी से आप पोछा लगाते हैं उस पानी में यदि एक चम्मच दो चम्मच नमक डाल करके घर का पोछा लगाते हैं तो इस काम को करने से जो आपके घर में जो नकारात्मक शक्तियाँ रहती है वो ख़त्म हो जाती है। और इस काम को सुबह साफ सुबह करते हैं या शाम को करते हैं, कभी भी हफ्ता में दो दिन इस काम को यदि कर देते हैं तो आपके घर से नकारात्मक ऊर्जाओं को वह अवशोषित कर लेता है तथा आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, जिस घर में जो सूर्योदय से पहले घर का दरवाज़ा नहीं खुलता है उस घर में माता लक्ष्मी प्रवेश कभी नहीं करती, क्योंकि सुबह के समय में जब माता लक्ष्मी आती हैं तो दरवाज़ा बंद मिलता है, और जब दरवाज़ा बंद मिलता है तो उस घर से माता लक्ष्मी रूठ करके चली जाती है, वापस चली जाती है, और आपका घर का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए माता लक्ष्मी के लिए बंद ही हो जाता है, जिसके वजह से आपके जीवन में दरिद्रता, कंगाली का सामना करना पड़ता है। तो आपको सूर्योदय से पहले ही अपने घर का जो मुख्य दरवाज़ा होता है हमेशा खोल खोल करके छोड़ देना चाहिए, खुला रहना चाहिए, ताकि माता लक्ष्मी जब आए तो सीधा उनका चरण कमल मेरे घरों में पड़े, ताकि मेरे घर की जो आर्थिक दृष्टि हर तरीके से जो नकारात्मक शक्तियाँ वो, वो जो है नाश हो सके।
चौथा नंबर का जो उपाय है, आप जो है नमक लीजिए, आटा लीजिए, लाल मिर्च लीजिए और कोयला और हल्दी, ठीक है। नमक, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा आटा, लाल मिर्च, कोयला, हल्दी, इन चीज़ों को ले करके, ठीक है, नज़र उतारा करके आप जो है सात बार घुमाना है। नज़र उतारने में काम कीजिए, सात बार घुमा करके अग्नि में जला देते हैं। इस उपाय को घर में ही करना है। इस उपाय को करने से तत्काल जो नज़र उतार जाता है, हंड्रेड परसेंट यह कारगर उपाय है, ठीक है। क्योंकि नज़र दोष इतना खराब चीज़ होता है कि अगर किसी के जीवन में नज़र दोष लग जाता है तो हरा भरा पेड़ पौधे भी सूख जाते हैं। तो बस आपकी जीवन की क्या बात है, अगर आपके ऊपर जो है किसी की बुरी नज़र लग जाती है तो समझ जाइएगा कि आपका जीवन संकट में पड़ जाएगा। इस वजह से अगर नमक का ऐसा उपयोग कर देते हैं तो जो बुरी नज़र होती है, नज़र दोष रहती है, कोसों दूर भाग जाती है और आपके जीवन में कामयाबी होने से कोई नहीं रोक सकता। आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव तथा दैवी शक्तियों का वास होगा, नकारात्मक शक्तियों से छुटकारा मिलेगा। पांचों नंबर का जो उपाय है, सोते समय, ठीक है, सोते समय यदि आप तकिए के नीचे काले कपड़े में थोड़ा सा नमक बांध करके अपने सिरहाने रखते हैं, इस काम को करने से आपके साथ या आपके रूम में जो निगेटिव एनर्जी है, जो नकारात्मक शक्तियां हैं, वो चीज़ों को क्या कर लेती है, ऑब्जर्व कर लेती है। तो हमेशा इस काम को करना चाहिए, ठीक है। आ, एक साथ एक उपाय मैं इसके साथ और मैं आपको बता दे रहा हूँ कि चाय जब आप बनाते हैं तो कुछ लोग जो चाय में नमक डाल करके सेवन करते हैं, तो चाय में नमक डालने से क्या होता है कि नमक का अपमान होता है और माता लक्ष्मी को अच्छा नहीं लगता है। तो चाय में नमक डाल करके नहीं पीना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, खून की कमी होती है, हड्डियाँ कमज़ोर होती है, धन का जो अपमान होता है और मृत्यु भी कभी-कभी हो सकती है। खास तरीके से शनिवार के दिन यदि आप नमक का दान करते हैं तो शनिवार के दिन नमक दान करने से बहुत ही शुभ माना जाता है। आपका जो शनि ग्रह बहुत ही मजबूत होता है और दान करना कभी भी खाली नहीं जाता। और खास तरीके से किसी भी भिक्षु को या ब्राह्मण को आप जो चावल दान करते हैं, आटा दान करते हैं, तो कुछ लोग वैसे यूं ही दान कर देते हैं, लेकिन कभी भी दान करें तो उनके साथ में चावल दे, आटा दे, तो कभी भी अ, सिर्फ केवल चावल और आटा नहीं दान करना चाहिए, बल्कि उसके साथ में जो कुछ सब्जियां दे दे, आलू दे दे, एक ही दे दे, दो ही दे दे, और उसके साथ में नमक रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसा काम करने से पितृदोष जो है समाप्त होता है। तो नमक कभी भी भूल करके भी बिना नमक का कोई जो है भिक्षा नहीं देना चाहिए, नमक के साथ में देना चाहिए, ठीक है। इस काम को करने से आपके जीवन में अनेक प्रकार के जो सकारात्मक बदलाव, यदि आप नमक का सेवन नहीं करते या नमक का ज़्यादा सेवन करते तो इस प्रकार के करने से खून की कमी भी हो जाती है, शुगर हो जाती है, पेट में पथरी हो जाती है और आजकल बहुत सारे बीमारियां हैं तो कहते हैं डॉक्टर नमक कम खाओ, ये चीज़ें करो, तो अनेक प्रकार की समस्या हो सकती, सारे के सारे नमक से ही जुड़े होते हैं। तो भूल करके भी आप नमक का अनादर नहीं करें, नहीं तो नमक का अनादर करने से आपके जीवन में अनेक प्रकार की समस्याएं आ सकती है। नमक का हमेशा दान करना चाहिए, ब्राह्मणों को या किसी भिक्षु को, किसी को भी बिना नमक का दान नहीं करें। कभी भी भिक्षु को कुछ आटा चावल कुछ भी देते हैं तो बिना नमक का नहीं करना चाहिए। तो मेरे प्यारे सभी भाइयों और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने नमक के बहुत ही कारगर उपाय बताए और मेरे हिसाब से आज के वीडियो में मैंने जो कुछ भी ज्ञान दिया वह ज्ञान आपके लिए बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि जाने अनजाने में आप नमक के साथ ऐसा गलतियां करते होंगे, जिस वजह से आज की इस वीडियो में मैंने आपको पूरा अच्छी तरीके से समझाने का कोशिश किया, बताने का कोशिश किया। यदि आपको मेरा द्वारा दिया गया ज्ञान अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय दें और हो सके तो आप जय माता दी, जय माँ दुर्गे जरूर लिखिएगा।